हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज आपको निफ्टी 50 में भी बेहतरीन मोमेंटम देखने को मिला है। डाउन साइड आप देखेंगे ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया। यहीं पे बैंक निफ्टी में भी आपको ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला है। काफी बेहतरीन वन साइडेड मोमेंटम। सेम ही सिचुएशन आपको निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में देखने को मिली। मार्केट ने ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दिया और वन साइडेड आपको मोमेंटम दिया। उम्मीद है आज के दिन आपने काफी बेहतरीन प्रॉफिट बनाया होगा। आइए अब इस लॉजिक को प्रॉपर तरीके से, अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर आप देखेंगे एक तरीके से आपको गैप अप ओपनिंग मिली। मैं इस पूरी सिनेरियो को समझाने की आपको कोशिश करता हूँ। यहाँ पे हमारा ये क्या है, एक तो बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल रही है आपको। मैंने आपको हमेशा कहा है बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, ये चारों एक तरह की चलती ट्रेन होती है। इन ट्रेन में सीधे नहीं घुसना होता। अगर आप यहाँ पे सिचुएशन देखेंगे, एक साइडवेज मार्केट से भी हम दूर रहते हैं, तो इन सिचुएशन पे फोकस करते हैं। पहली एक तो आपको बड़ी गैप अप ओपनिंग मिली, कोई बात नहीं, मार्केट को ऑब्जर्व करो, मार्केट आपको बताने की क्या कोशिश कर रहा है। 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है, पहली कैंडल बन गई, ठीक है। यहाँ पे आपको एक बेहतरीन सी लोअर शैडो दिखाई दे रही है, ऊपर अपर शैडो भी आपको दिखाई दे रही है। इसे अलग-अलग तरीके से जानते हैं, अपर विक भी कह, कह देते हैं, लोअर विक भी कह देते हैं। अब मार्केट ने एक रेंज फॉर्म कर दिया, आपको बता दिया कि मार्केट ने एक हाई ये लगा दिया है और एक लो ये लगा दिया है। जब तक मार्केट इस बीच रहेगा आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आप यहां पे देखो, अगर मार्केट सीधे ही यहां पे जो ये पहली कैंडल बनाई है इसी कैंडल से ऊपर निकलना शुरू हो जाता, अगर मान के चलो ये ग्रीन कैंडल बनती, बनी हुई रेड कैंडल है और अगली कैंडल भी रेड का आपको सिनेरियो देखने को मिल रहा है। अगर ये ग्रीन कैंडल बनती, मार्केट इसका सीधे ब्रेकआउट देके ऊपर चल जाता, तो क्या यहाँ पे एक पॉजिटिव मोमेंटम बनता? देखो मार्केट के लिए पॉजिटिव मोमेंटम बनता, लेकिन आपको बाइंग साइड नहीं जाना था, क्योंकि बड़ी गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है, ऊपर से बुलिश कैंडल और मार्केट उसका ब्रेकआउट देके चल रहा है। बेहतर क्या है, रिट्रेसमेंट ले लेता है। या फिर मार्केट ने जो ये सिनेरियो यहाँ पे क्रिएट किया है, अगर देखो एक रिटेस्ट किया, एक मोमेंटम दिखाया, अगर यहीं से ही मार्केट इसका ब्रेकआउट देता तो यहाँ पे भी आपके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। आप इसे कंसीडर करते कि आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट मिल चुका है। कुछ कुछ पॉसिबिलिटीज मैं यहाँ पे डिस्कस कर देता हूँ, उम्मीद है आपको ये चीजें समझ में आ रही होगी। हालांकि सिंपल आपको एक चीज भी समझाई जा सकती थी कि ब्रेकडाउन दे रहा है, लेकिन मैं प्रॉपर लॉजिक से समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि किस सिनेरियो पे आपको क्या-क्या पॉसिबिलिटीज बन सकती थी और किस तरीके से हमें उन्हें एग्जीक्यूट करना था। समझ में आ रहा है कि नहीं? कमेंट करके बताओ कि समझानी चाहिए कि नहीं। और लाइक टारगेट है 5000 लाइक, आप वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं जल्दी से लाइक बटन प्रेस कर दो। तो मार्केट में अभी तक हमने क्या सीखा, अगर मार्केट यहीं पे ही इसका ब्रेकआउट देके चलता, बुलिश कैंडल बनती, तब भी हम ट्रेड नहीं करते, एक रिट्रेसमेंट का इंतजार करते। या फिर मार्केट ने जो ये सिनेरियो क्रिएट किया है, जो ये मोमेंटम दिखाया, अगर यहीं से ब्रेकआउट दे देता तब भी हम ट्रेड करते, ठीक है। लेकिन मार्केट ने क्या दिखाया, ना तो ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया और ना ही यहां पे जब मार्केट आया था ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दिया। अब यहां पे मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया, सिचुएशन हमें समझ में आ गई। अब नीचे की तरफ कौन कौन से सपोर्ट है, एक सपोर्ट तो हमारे लिए ये है, ये क्या है, Previous Day High का सपोर्ट है। दूसरा सपोर्ट जोन यहां पे है, एक जोन मार्केट ने बना रखा है, प्रीवियस डे क्लोजिंग का है। नीचे एक सपोर्ट बैठा हुआ है 46,000 का। अब क्या तरीका होता है, मैंने आपको समझाया हुआ है। अगर हम ट्रेड में पहले से बैठे हुए, ध्यान से समझो, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर आप ट्रेड में पहले से बैठे हुए हैं और मार्केट किसी इंपॉर्टेंट लेवल पे आ रहा है और उसका ब्रेकडाउन दे रहा है, तो आप अपने स्टॉप लॉस को उठा के यहां पे ट्रेल कर सकते हैं। पहली सिचुएशन। अगर आप ट्रेड में पहले से बैठे हुए हैं और मार्केट ने यहां पे ब्रेकडाउन नहीं दिया, टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया, तो अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर लो। दूसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन, हमें पता है ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, हम ट्रेड में पहले से नहीं थे, मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे रहा है, तो क्या ट्रेड लेंगे? नहीं। तो यहां पे आपको अपॉर्चुनिटी कहां पे मिली, यहां पे ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया, यानी कि आप ट्रेड में पहले से बैठे हुए हैं और मार्केट में आगे आपका कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है, Previous Day High का इंपॉर्टेंट लेवल है, और मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया। तो यहां पे भी आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली है। यहां पे तो आपके लिए सेटअप ने काम किया ही है, ट्रेडिंग डे लो का आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, यहां पे आपको Previous Day High का भी ब्रेकडाउन मिल चुका है। सीधे सीधे समझो, मार्केट ने एक रिट्रेसमेंट भी दिखाया, प्राइस एक्शन भी बनाया, कोई एसएल हिट नहीं हुआ और फिर मार्केट ने मोमेंटम दिखा दिया। सीधे सीधे मार्केट ने 46,000 का भी आपको यहाँ पे ब्रेकडाउन देके चला है, मार्केट सीधे ही आपको एक मोमेंटम दिखाई दे रहा है। तो मैंने क्या समझाया अभी आपको कि यहाँ पे कौन सी थ्योरी काम कर रही है, ये वाली थ्योरी, क्योंकि हम ट्रेड में पहले से बैठे हुए थे, बस हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर रहे हैं, हमें बस ये एक स्विंग बनना चाहिए हमारे लिए जहां पे हम अपने स्टॉप लॉस को प्लेस कर सके। जैसे कि आप यहां पे देखेंगे, मैं फिर से ड्रॉ करता हूं, यहां पे एक ये हो गया और एक ये 46,000 हो गया, ठीक है। यहां पे ट्रेडिंग डे लो का हमें ब्रेकडाउन मिला, यहां से आपको अपॉर्चुनिटी मिली। फिर मार्केट ने यहां पे Previous Day High का भी मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया। अगर कोई यहां पे अपॉर्चुनिटी नहीं ले, ले पाया, वो यहां पे अपॉर्चुनिटी ले सकता था, लेकिन जो यहां पे ट्रेड में बैठे हुए थे उनके लिए एक स्विंग बन गया।
तो ये क्या कर सकते हैं, अपने स्टॉप लॉस को यहाँ से उठा के यहाँ प्लेस कर सकते हैं। फिर मार्केट हर इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकडाउन देके चल रहा है। यहाँ पे जो मैंने केस समझाया कि अगर हम ट्रेड में पहले से बैठे हुए थे, मार्केट किसी इंपॉर्टेंट लेवल का सीधे ब्रेकडाउन दे रहा है, तुम अपने स्टॉप लॉस को उठा के यहाँ पे पुट कर सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग करने की जरूरत नहीं है। अगर यहाँ पे टाइम स्पेंड करने लगता तब हम प्रॉफिट बुकिंग करते। समझ में आया, क्लियर हुआ कि नहीं? तो मार्केट ने फिर से एक स्विंग क्रिएट कर दिया। देखो स्विंग को नहीं तोड़ रहा है मार्केट और आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इस्तेमाल करने का पूरा मौका दे रहा है। किसी भी स्विंग का मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं दिया है। यहाँ पे आप देखेंगे इस स्विंग का ब्रेकआउट दिया है, पर लेकिन यहाँ तक बहुत बड़ा मोमेंटम हो जाता है, बहुत ही बड़ा। अगर किसी ने ये भी कैप्चर कर लिया होगा, ये भी बहुत बेहतरीन रिस्क रिवॉर्ड रेशो बैठता है, खासकर एक्सपायरी वाले दिन। तो चीजें समझ में आ रही है कि नहीं, स्ट्रेटजीज आपके लिए काम कर रही है कि नहीं। देखो हमेशा मैं आपको कहता हूं कि लर्निंग पे फोकस करो। अगर आप लर्निंग पे फोकस करेंगे तो आपकी अर्निंग ऑटोमेटिकली होने लग जाएगी। ज्यादातर लोग क्या करते हैं, इस मार्केट में कमाने के लिए आते हैं और उस वजह से वो यहाँ पे प्रॉफिट नहीं कर पाते, क्योंकि उनका फोकस लर्निंग पे नहीं होता। अपनी ऑब्जर्वेशन पावर को बढ़ाओ, मार्केट को लर्न करो। देखो कभी-कभी स्ट्रेटजीज फेल भी होगी, मैं आपको हमेशा कहता हूं ऐसी कोई स्ट्रेटजी है ही नहीं जो 100% परफेक्ट हो, कोई भी स्ट्रेटजी ऐसी नहीं है, स्ट्रेटजीज फेल होती है। लेकिन रिस्क रिवॉर्ड रेशो इसलिए तो डिजाइन किया गया है, जब हम खोए एक रुपया और जब हम पाए दो रुपए, ठीक है। अगर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करेंगे हम इसे वन इस टू थ्री तक भी ले जा सकते हैं, वन इस टू फोर तक, वन इस टू सेवन तक, वन इस टू टेन तक, डिपेंडिंग ऑन आपकी ऑब्जर्वेशन कैसी है मार्केट के बारे में। समझ में आ रहा है कि नहीं, मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, क्लियर हो रही है कि नहीं कॉन्सेप्ट? तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कि किसने इस मोमेंटम को पकड़ा, किसके लिए ट्रेडिंग डे लो के ब्रेकडाउन पे अपॉर्चुनिटी को पकड़ा, किसने Previous Day High के ब्रेकडाउन पे अपॉर्चुनिटी को पकड़ा, किसने 46,000 के ब्रेकडाउन पे अपॉर्चुनिटी को पकड़ा। एक रिटेस्ट भी लिया मार्केट ने, फिर से आपको एक मोमेंटम दिखाया। तो आपको कमेंट करना है आपने किस लेवल पे मार्केट को पकड़ा, किस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग आपने मार्केट को पकड़ा। समझ में आया कि नहीं, क्लियर हुआ सारी चीजें? आइए अब हम आगे बढ़ते हैं, कल पे भी एक नजर डालते हैं कि कल के लिए हमें किस तरीके से तैयारी करनी है। अब कुछ चीजें यहाँ पे क्लियर हो चुकी है, जैसे कि अगर आप देखेंगे ट्वेंटी फिफ्थ को जो मार्केट ने सपोर्ट लेके बाउंस मारा था, उसी लेवल पे आज भी 27 ने मार्केट ने सपोर्ट लेके बाउंस मारा है। तो एक सपोर्ट जोन हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब बात सिर्फ यहीं पे खत्म नहीं होती, 20 को भी अगर आप देखेंगे मार्केट ने इसी सपोर्ट पे एक बहुत बेहतरीन रैली दी थी, एक बहुत बेहतरीन मोमेंटम हमें देखने को मिला था। तो यानी कि हमें यह समझ में आ रहा है कि अगर मार्केट वापस आया, एक नेगेटिव मोमेंटम दिखाया मार्केट ने, तो नीचे Previous Day Low पे हमारा सपोर्ट जोन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है, पॉसिबिलिटी है, एक सिचुएशन हमें यहाँ पे मार्केट में दिखाई दे रही है। क्लियर क्लियर है आपको समझ में आ रहा है? चलो ये, ये भी हमने नोट डाउन कर लिया।
ऊपर की तरफ नोट डाउन करने वाली चीज क्या है, सिर्फ ये लेवल है 46,000, ठीक है, समझ में आया, क्लियर हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अब इसका मतलब ये नहीं है कि इससे पहले कुछ चीजें है ही नहीं, इससे पहले भी है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए है कि राउंड लेवल पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करेगा या फिर यहाँ तक जाने पे हम प्रॉफिट बुकिंग करेंगे अपनी। चलो एक एक चीज को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो इस सिचुएशन पे हम क्या इंतजार करेंगे कि मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर चले, जो आपके लिए रेजिस्टेंस बनेगा 46,000 पे हमें दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देता है फिर 46,100 इसका मार्केट ने ब्रेकआउट दे दिया जो 27 का डे हाई है, यानी कि Previous Day High कल के लिए आपके लिए Previous Day High बन जाएगा, तो ये आपके लिए रेजिस्टेंस बनेगा। वहीं पे मार्केट अगर फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिनेरियो पे हम क्या कर सकते हैं, अगर फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम दिखा रहा है तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं कि ये एक सपोर्ट जोन है, अभी हमने डिस्कस किया, तो ज्यादा बेहतर क्या है कि प्रीवियस डे क्लोजिंग से प्रीवियस डे लो तक आप स्कैल्पिंग कर लो, एक लॉन्ग साइड जाने की कोशिश मत करो, क्योंकि अगर हम इस एनालिसिस को देख रहे हैं 20 को भी मार्केट ने एक मोमेंटम दिखाया, फिर ट्वेंटी फिफ्थ को भी मार्केट आया एक मोमेंटम दिखाया, आज भी मार्केट यहीं पे आया एक मोमेंटम दिखाया, तो बेहतर क्या है, जब तक इसका ब्रेकडाउन नहीं मिलता, यानी कि प्रीवियस डे लो का आपको ब्रेकडाउन नहीं मिलता, तब तक एक बेहतरीन ट्रेड नहीं बन सकता। दोस्तों कंटेंट अगर पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताना। तो हमें प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन चाहिए और प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिलते ही हमें प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला सेटअप भी हमारे लिए काम करेगा। चीजें समझ में आई, यहां तक कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना, क्लियर हो गई सारी चीजें। आइए अब हम आगे डिस्कशन करते हैं। अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है, <clears throat> गैप अप ओपनिंग का मतलब ये नहीं होता कि मार्केट हर बार ही गैप को फिल करने वापस आएगा। गैप अप ओपनिंग आपको ये ऑब्जर्व करनी है, अगर आपको 46,000 के पास मिल रही है उस सिचुएशन पे आप क्या करेंगे, अगर 46,000 के पास आपको गैप अप ओपनिंग मिल रही है तो इस सिनेरियो पे हम पूरा फोकस ये रखेंगे कि इस पे मार्केट क्या प्राइस एक्शन बनाता है। अगर यहीं पे गैप अप ओपनिंग देके टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे दिया तो रेजिस्टेंस 46,000 और ये आपका अगला रेजिस्टेंस क्या बनेगा 46,100 और अगला रेजिस्टेंस ये 27 का डे हाई। लेकिन अगर मार्केट ने यहाँ पे गैप अप ओपनिंग देके सीधे ही ब्रेकआउट दे दिया तो आप ट्रेड नहीं करेंगे, आप जस्ट मार्केट को ऑब्जर्व करेंगे जब तक कि आपको कोई बेहतरीन सा प्राइस एक्शन नहीं बन जाता या मार्केट कुछ टाइम स्पेंड करके आपको ट्रेडिंग डे हाई बना के दे दे और ट्रेडिंग डे लो बना के दे दे, फिर आप देखेंगे कि मार्केट इन पे किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप काम करेंगे। लेकिन जैसे कि हमें पता है कि ये एक रिजेक्शन जोन है, वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है। अगर यहाँ पे गैप अप ओपनिंग देके बियरिश कैंडल बना दे मार्केट, तो हमारे लिए जो सपोर्ट बनेगा प्रीवियस डे क्लोजिंग बन जाएगा, इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो प्रीवियस डे लो आपका अगला सपोर्ट बन जाएगा। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल जाती है, उस सिचुएशन पे क्या करेंगे, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल रही है तो हम पूरा फोकस इस वाले जोन पे करेंगे, यानी कि कुल मिला के कहे एक लाइन में बात खत्म करें तो 27 के डे लो पे, जो कि हमारे लिए प्रीवियस डे लो भी है, पूरा फोकस हम इस लेवल पे करेंगे। समझ में आ गया? इस लेवल पे अगर हम फोकस करेंगे तो हम यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे, अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके चल पड़ा, बियरिश कैंडल बनाई, तो यहाँ पे हम एक नेगेटिव मोमेंटम की उम्मीद कर सकते हैं। नीचे की तरफ प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग आपके लिए जो सपोर्ट जोन दिखाई देंगे, यहाँ पे आप देखेंगे सीधा सीधा 19 का जो डे लो रहेगा ये आपके लिए सपोर्ट के रूप में एक्ट करेगा। इसका ब्रेकडाउन मिल गया, जो उससे पहले आपको ये डे लो दिखाई दे रहा है, ये आपके लिए सपोर्ट के रूप में काम करेगा। लेकिन अगर मार्केट इस जोन पे गैप डाउन ओपनिंग देके हैमर बना दे या पिन बार बुलिश कैंडल बना दे या मोमेंटम दिखा दे, तो आपके लिए पहला रेजिस्टेंस रहेगा प्रीवियस डे क्लोजिंग, इसका ब्रेकआउट मिलता है फिर 46,000, इसका ब्रेकआउट मिलता है आपको पता है 26 का Day High, इसका ब्रेकआउट मिलता है आज का Day High. दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.